Hi guys, this is Babita and welcome back to my channel the divine light of tarot. Guys, आज का जो वीडियो है उसका टॉपिक आपने थंबनेल में देख ही लिया होगा कि हम किस टॉपिक को लेकर आज रीडिंग कर रहे हैं। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो ये है कि shatru Aapki konsi kamjori पर vaar करते हैं, ये हम इस रीडिंग के थ्रू देखेंगे। Shatru Aapki konsi kamjori पर vaar करते हैं। अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए और पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें। Shatru Aapki konsi kamjori पर vaar करते हैं, ये हम इस रीडिंग के थ्रू देखेंगे। यहाँ पर जो पहला कार्ड आया है वो किंग ऑफ सोर्ड्स का कार्ड आया है। Shatru Aapki konsi kamjori पर vaar करते हैं, क्वीन ऑफ कप्स का कार्ड आया है। Shatru Aapki konsi kamjori पर vaar करते हैं, Shatru Aapki konsi kamjori पर vaar करते हैं, क्वीन ऑफ वॉन्ड्स। Shatru Aapki konsi kamjori पर vaar करते हैं, यहाँ पर आया है page of cups, nine of cups. अगर आप Personal reading चाहते हैं तो WhatsApp नंबर ऑलरेडी डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ दिया हुआ है, आप वहां से मुझे मैसेज कर सकते हैं। सेवन ऑफ कप्स। Shatru Aapki konsi kamjori पर vaar करते हैं, फाइव ऑफ कप्स, टेम्परेंस, यहाँ पर आया है four of wands, ten of cups, eight of cups. Cups के कार्ड तो बहुत ज़्यादा आए हैं, है ना। तो Shatru Aapki konsi kamjori पर vaar करते हैं, ten of ten of swords. तो सबसे पहले बात करते हैं हम आपकी राशियों की। यहाँ पर जो बॉटम ऑफ the deck आया है वो आया है सेवन ऑफ वॉन्ड्स। Shatru Aapki konsi kamjori पर vaar करते हैं, Shatru Aapki konsi kamjori पर vaar करते हैं, Shatru Aapki konsi kamjori पर vaar करते हैं। Adventure, maturity, past life, exhaustion, We are the world and slowing down. तो सबसे पहले बात करते हैं आपकी राशि की। साथ साथ बॉटम ऑफ द डेक जो है ब्रेक, ब्रेक थ्रू का कार्ड है, है ना। तो यहाँ पर अगर मैं राशि की बात करूँ तो कप्स एनर्जी बहुत ज़्यादा है, मीन्स कर्क, वृश्चिक, मीन आपकी राशि हो सकती है, आपकी राशि धनु हो सकती है। साथ साथ वॉन्ड्स एनर्जी बहुत ज़्यादा है, वन टू वॉन्ड्स एनर्जी बहुत ज़्यादा है, सोर्ड्स भी, सोर्ड्स नहीं। तो यहाँ पर मैं चार राशि बोलूँगी, इन चार राशियों का जो है एक स्ट्रॉन्ग इन्फ्लुएंस है इस रीडिंग में, है ना। साथ साथ आपके डेट ऑफ बर्थ का मंथ जो है वो है सितंबर, जुलाई, अक्टूबर, अगस्त, अप्रैल एंड मई, है ना। ये आपकी डेट ऑफ बर्थ के मंथ हो सकते हैं। साथ साथ अगर मैं ओवरऑल एनर्जी कहूँ तो शत्रु जो है लगातार, देखिए सेवन ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है, हमेशा आपको डोमिनेट करने की कोशिश करता है, हमेशा आपको कह सकते हैं दबाने की कोशिश करता है, आपके ऊपर प्रेशर बनाने की कोशिश करता है, लगातार आपकी वीकनेस पर जो है वो अटैक करता है। और शत्रु को पता है कि आपकी वीकनेस क्या है और इसलिए वो आपकी वीकनेस पर ही अटैक करता है, ताकि आप जो हो पूरी तरह से उनके कंट्रोल में आ जाओ। या ये कह सकते हैं वो जो भी चाल चल रहे हैं, वो जो भी कर रहे हैं अपनी, ए, मतलब आपके लिए जो भी वो चीज़ें कर रहे हैं वो फलीभूत हो जाएं। मतलब वो जो प्रयास कर रहे हैं या वो जो साजिश कर रहे हैं वो बिल्कुल सक्सेसफुल जाए। तो शत्रु जो है ना आपकी पूरी पूरी कमज़ोरी जानते हैं और उसका फ़ायदा उठाते हैं। किंग ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है, तो यहाँ पर आपकी जो वीकनेस है, यहाँ पर जो मेन यहाँ पर वीकनेस मुझे दिखाई दे रही है वो ये है कि आप जो हो ना दिमाग से काम नहीं लेते, आप दिमाग का यूज़ नहीं करते, आप दिल का यूज़ करते हो। इसी कारण से जो है शत्रु आपके ऊपर हावी हो जाते हैं, शत्रु आपके ऊपर भारी पड़ जाते हैं। साथ साथ आपको बैक स्टेप बराबर करते रहते हैं, है ना। और उसके बावजूद आप उनको मौका देते रहते हो, बराबर उनको let go करते हो, या ये कह सकते हो उनको माफ़ कर देते हो, या आप जाने देते हो। इस कारण से ना शत्रु, इससे ये जो मेन कारण है, दिमाग से ना चल पाना, दिमाग का यूज़ नहीं कर पाना, दिल का यूज़ करना, या ये कह सकते हैं भावना में आ जाना, आवेश में आ जाना, यही जो आपका वीक पॉइंट है, इसी के कारण shatru आपके ऊपर अट्रैक्ट करते हैं। और कभी-कभी देखिए यहाँ पर एट ऑफ कप्स का कार्ड है, क्वीन ऑफ कप्स का कार्ड है। आप कुछ चीज़ों को लेकर बहुत पॉजिटिव हो जाते हो, कुछ चीज़ों को लेकर बहुत ये कह सकते हैं बहुत ऑब्सेसिव हो जाते हो। जो चीज़ें आपके हाथ में नहीं हैं, जो चीज़ें आपके वश में नहीं हैं, आप उसको कंट्रोल नहीं कर सकते हो। और आपका जो नेचर है वो ऐसा, आप किसी चीज़ को फेस नहीं कर पाते, किसी चीज़ का सामना नहीं कर पाते, आप जो है मूव ऑन करते हो। अगर परिस्थिति आपके फेवर में नहीं है, या ये कह सकते हैं कोई सिचुएशन आपके फेवर में नहीं चल रही है, या आप ऐसी सिचुएशन में चल रहे हो जो आपके अनुकूल नहीं है, उस सिचुएशन में ना आप मूव ऑन करते हो, उसको फेस नहीं करते। आपके अंदर शक्ति नहीं है कि वो फेस करें। इस कारण से ना जो है shatru आपकी इसी kamjori पर vaar करता है। उसको पता है कि आप उसका सामना नहीं कर पाओगे। साथ साथ क्वीन ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है। आप ना लोगों से अनकंडीशनल लव करते हो, आप लोगों से अनकंडीशनली मिलते हो। आपके अंदर वो भावना नहीं है जैसे कि भाई हमारा काम निकालें और चलें, वो वाली बात नहीं। आप क्या है, एक कहते हैं ना कि सबसे प्रेम करना, सबसे मिक्सअप हो जाना, सबके साथ कोई हंस के बात कर दी तो उसके साथ हंस के बात कर दी, किसी ने अपनापन दिखाया तो उसको अपना मान लिया, उसको अपनी फैमिली मान ली, है ना। अगर किसी ने प्यार से आपसे बात करी तो आप उसको अपना समझने लगते हो। साथ साथ कई लोग आपकी लाइफ में आप मीठा बन बनकर, या ये कह सकते हैं मीठा बन बनकर ना लोग आपके सीक्रेट्स जान लेते हैं, लोग आपके मन की बात निकाल लेते हैं, आपके मन की बात जो है उगलवा लेते हैं। और इसी कारण से यही वीकनेस जो है, मतलब आपका वीक पॉइंट निकाल लेते हैं, है ना। मन की बात जान लेते हैं, जो भी आपके मन में चल रहा है वो बातों बातों में जो है वो उगलवा लेते हैं। और इसी के कारण ना, इसी चीज़ के कारण वो आपका फ़ायदा उठाते हैं, आपको दबाने की कोशिश करते हैं, आपको let down करने की कोशिश करते हैं, आपको अपमानित करते हैं।
साथ साथ कुछ लोगों की यहाँ पर जो एनर्जी मुझे दिखाई दे रही है, पेज ऑफ कप्स की एनर्जी है, इमैच्योर एनर्जी है। मीन्स आपको नहीं पता कि कौन आपका अपना है, कौन पराया है, कौन आपके साथ छल कर रहा है, कौन दिखावा कर रहा है, ये आपको नहीं पता है। आप किसी की भी बातों में आ जाते हो, जिसने आपको जैसा डायरेक्शन दिया आप उसी डायरेक्शन में घूम जाते हो। देखिए ये सबके लिए रीडिंग नहीं है, ये कुछ लोगों के साथ ही रिजोनेट करेगी, है ना। जिसके साथ रिजोनेट करे आप उसको ले लें, जिसके साथ नहीं करे उसको आप छोड़ दें, है ना। तो आपके अंदर मैच्योरिटी नहीं है। देखिए यहाँ पर एक कार्ड आया था मैच्योरिटी का, मैच्योरिटी की बहुत कमी है। आप नहीं समझ पाते किसी का इंटेंशन, आप किसी के मन में क्या चल रहा है, कौन किस इंटेंशन से आपसे बात कर रहा है, कौन किस इंटेंशन से आपकी लाइफ में झांक रहा है, या ये कह सकते हैं आपके बारे में पूछ रहा है, या आपके बारे में इंफॉर्मेशन गैदर करने की कोशिश कर रहा है, आप उन चीज़ों को नहीं समझ पाते। और इसी कारण से ना लोग आपका फ़ायदा उठाते हैं, आपकी कमज़ोरी का, ये मैं आपको एक वीक पॉइंट बोलूँगी, इस वीक पॉइंट का जो है लोग बहुत फ़ायदा उठाते हैं। सेवन ऑफ कप्स का कार्ड है, इम्बैलेंस एनर्जी, एक चीज़ पर फोकस ना कर पाना। अपनी एनर्जी को आप फोकस्ड करिए, आप अपनी एनर्जी को बैलेंस करिए। साथ साथ ना पास्ट की बातों में आप खोए रहते हो। अगर कोई पास्ट की बात करके ना लोग आपको उकसा देते हैं, पास्ट की कुछ बातें ऐसा ऐसी हुई होंगी आपकी लाइफ में, आपके किसी करीबी के साथ, आपके किसी फैमिली मेम्बर के साथ, आपके किसी रिलेटिव के साथ, तो लोग ना वही चीज़ें पास्ट की बातें करके ना वही चीज़ों को जो है आपको कह सकते उकसा देते हैं बात करके, या ये कह सकते हैं गड़े मुर्दे उखाड़ ले उखाड़ते हैं लोग। और उसके बाद क्या होता है कि आप जो है आप बहुत इमोशनल हो जाते हो, और इमोशनल होने के साथ साथ आप अपनी इमोशंस पर कंट्रोल नहीं कर पाते हो। आपके मन में जो होता है वो आप बोल देते हो, और इसी चीज़ का लोग फ़ायदा उठाते हैं। और कई बार ना लोग आपके जो है सीक्रेट्स जान लेते हैं, आपको आवेश में डाल देना, बातों बातों में आपको ऐसा बोल देना कि आप जो है सारी बातें जो है उनको बता दो, आप सारी बातें जो सच सच उनसे बोल दो। वो वाली एनर्जी पास्ट लाइफ की एनर्जी है ये। पास्ट लाइफ, ये पिछले जन्मों से ये लोग आपकी लाइफ में जुड़े हैं, या ये कह सकते हैं पास्ट में आपका किसी के साथ कुछ इश्यू रहा हो और उसी इश्यू को लेकर ये बात करते हैं। स्लोइंग डाउन का कार्ड है जो कि ये दिखा रहा है कि आपको जो है बहुत सोच समझ के चलना चाहिए, बहुत धीमी गति से आपको आगे चलना चाहिए अपने जीवन में, या ये कह सकते हैं एकदम आपको किसी पर विश्वास नहीं करना चाहिए। साथ साथ जब तक आपको कुछ समझ में नहीं आए उस कंक्लूजन पर आपको पहुंचना नहीं चाहिए। Don't come to the conclusion, है ना, एकदम से किसी निर्णय पर नहीं जाना चाहिए। क्या होता है कि लोग आपको जो है प्रोवोक करते हैं, लोग आपको भड़काते हैं और आप कई बार आप इतने इमोशनल हो, क्योंकि यहाँ पर कप्स की एनर्जी बहुत ज़्यादा है, आप बहुत ज़्यादा इमोशनल हो, इसके कारण ना आपके इमोशंस का लोग फ़ायदा उठाते हैं और आप बार बार जो हो ना एग्जॉशन का कार्ड है, आप इस एनर्जी में आ जाते हो, आप थक जाते हो, आप परेशान हो जाते हो। जब लोग बार बार आपके साथ छल करते हैं, आपके साथ कुछ ऐसी चीज़ें करते हैं जिसके कारण आपको जो है ऐसा लगता है कि बार बार सेम पैटर्न जो है वो आपके लाइफ में चल रहा है और उस सेम पैटर्न से आप कुछ सीखते नहीं। मतलब जो चीज़ें आपकी लाइफ में चल रही हैं ना, आप उनसे सबक नहीं लेते, आप बार बार उन चीज़ों को रिपीट करते हो। आपको लेसन लेना चाहिए कि पास्ट में आपने क्या गलतियां करी हैं, किन गलतियों की वजह से आज मैं इस बड़-, इन चीज़ों को मैं फेस कर रहा हूँ या मेरे जीवन में ये चीज़ें हो रही हैं। तो यहाँ पर वी आर द वर्ल्ड का कार्ड है, आप सबको अपना मान लेते हो। किसी ने आपसे प्यार से बात करी, आप उसको अपना समझने लगे। किसी ने आपकी हेल्प कर दी, सपोर्ट कर दी, आप उसको अपना समझने लगे। बट आपको ये नहीं पता कि लोग जो हैं, कहते हैं ना कि एक मछली को फंसाने के लिए उसको दाना डालना पड़ता है, उसके लिए जाल बिछाना पड़ता है, और आप ना उस बनाए हुए जाल में जो है फंस जाते हो। टेन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है, लोग आपको बैक स्टेप करते हैं, आप उनके इंटेंशन को समझ नहीं पाते, आप लोगों पर विश्वास करते हो, जिन लोगों पर आप विश्वास करते हो ना वही आपको विश्वासघात करते हैं, वही आपको बैक स्टेप करते हैं। एडवेंचर का कार्ड है, देखिए आप बच्चे की तरह हो, आप बहुत भोले हो, आप बहुत, आपका स्वभाव बहुत सरल है, आप बहुत इमोशनल हो। जिसने प्यार से बात करी आप उसी के हो जाते हो। इस तरह की एनर्जी है। वी आर द वर्ल्ड का कार्ड है, आप सबको अपना समझने लगते हो। यहाँ पर आपको टेम्परेंस का कार्ड जो है यहाँ पर यही बता रहा है कि आपको अपनी एनर्जी पर जो है वो बैलेंस करके चलना चाहिए।
आपको एकदम किसी पर विश्वास नहीं करना चाहिए, अपने दिमाग का यूज़ करना चाहिए। और अगर कोई आपसे बहुत मीठा मीठा बोल रहा है तो आपको सोचना चाहिए कि ये इंसान इतना मीठा आपकी लाइफ में कैसे बन रहा है, ये इतना आपसे बटरिंग क्यों कर रहा है, ये आपका हितैषी कब से हो गया, ये आपको सोचने की बहुत ज़रूरत है। इसी कारण से देखिए फोर ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है यहाँ पर, ऐसा मुझे दिखाई दे रहा है कई बार आपको अपने वर्क प्लेस पर भी आपको लोग चीट करते हों, आपके आइडियाज़ को यूज़ करते हों और वाहवाही बटोरते हों और आपको पीछे छोड़ देते हैं, या ये कह सकते हैं आप से ही काम निकलवाते हैं और आपके लिए ही गॉसिप कर देते हैं, आपके ही कह सकते हैं आपके बारे में ही गलत गलत बोल देते हैं, आपके बारे में कोई मिस मिस इन्फॉर्मेशन जो है कह सकते हैं, कोई इन्फॉर्मेशन ऐसी बोल देते हैं, दे देते हैं बॉस को, जिससे आपकी रेपुटेशन ख़राब हो वर्क प्लेस पर। तो ये जो चीज़ें हैं ना, आपको बहुत सोच समझ के चलना चाहिए, दिमाग से चलना चाहिए, किसी चीज़ के लिए एकदम ऑब्सेसिव नहीं होना चाहिए। साथ साथ जैसी दुनिया आपको दिखती है ना वैसी होती नहीं है, जो चीज़ें जैसी दिख रही हैं ना वो वैसी नहीं है, वो एक भ्रम है। तो उस भ्रम को पहचानिए वो क्या है, उस भ्रम से निकलिए। और जो आपके आसपास के जो लोग हैं ना बहुत मिस्टीरियस हैं, वो अपने इंटेंशन आपको जाहिर नहीं करते और इसी कारण से आपको कई बार बड़े-बड़े जो है लॉस उठाने पड़ते हैं, बड़े-बड़े आपको नुकसान उठाने पड़ते हैं। तो ये थी रीडिंग। I hope ये रीडिंग आपको पसंद आई हो। पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट ज़रूर कीजिए। Thank you so much for watching my video. Har Har Mahadev, Shri शिवाय नमस्तुभ्यम, ओम साई राम, जय माता दी, राधे राधे।